सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए खास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं बाल विकास के कुछ अति लघु उत्तरीय प्रश्न। दोस्तों आज आप लोगों के लिए सुबह वीडियो नहीं आ पाई क्योंकि आज थोड़ा सा इस टाइम थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रही है, ठीक है, इस वजह से आप लोगों को थोड़ा सा वीडियो मिलेगा, रोज़ वीडियो, लेकिन थोड़ा सा लेट लपेट मिल सकता है, ठीक है, तो इसमें आप टेंशन मत करिएगा, ठीक है। जैसे कि पहला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, शिशु के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो 350 ग्राम होता है। वयस्क व्यक्ति के मस्तिष्क का वजन होता है 1400 ग्राम, यानी एक किलो 400 ग्राम होता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है क्वेश्चन। दो बार आने वाले दांतों की संख्या है 20, ठीक है, दो बार आने वाली दांतों की संख्या यानी दो बीस दांत ऐसे होते हैं हमारे मुख में, ठीक है, जबड़े में, जो 20 दांत ऐसे होते हैं जो दो बार आते हैं, ठीक है, यानी एक बार टूट गया दोबारा आएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन किसका है? अरस्तु का है, ठीक है, यह कथन किसका है? अरस्तु का है। और अगला है कि बालक में समाजीकरण का प्रारंभ किस अवस्था में होता है? तो शैशवावस्था में होता है। अगला क्वेश्चन है कि, या फिर इसे कह सकते हैं शिशु अवस्था भी कह सकते हैं, बालक का समाजीकरण किस अवस्था में पूर्ण हो जाता है? तो किशोरावस्था में पूर्ण हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि बालक की गिरोह की अवस्था किस अवस्था को कहा जाता है? तो बाल्यावस्था को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि बालक को नकारात्मक सोच अवस्था में उत्पन्न होती है, ठीक है, बालक को नकारात्मक सोच किस अवस्था में उत्पन्न होती है? तो वो होती है किशोरावस्था में, बहुत ही नकारात्मक सोच उसकी उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया? तो सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया था बंडूरा और बाल्टर ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? तो एरिक्सन ने, एरिक्सन ने दिया था। अगला है वर्तमान में विद्यालय जाने की उम्र है तो तीन वर्ष है उम्र। औपचारिक शिक्षा प्रारंभ होने की उम्र है छः वर्ष है। अगला क्वेश्चन है कि शर्म की अवस्था कहा जाता है, बाल्यावस्था को कौन सी अवस्था कहा जाता है? शर्म की अवस्था कहा जाता है। अगला है अनुकरण की अवस्था कहा जाता है, शैशवावस्था को ही कहा जाता है। स्वप्रेम की भावना किस अवस्था में उत्पन्न होती है? तो शैशवावस्था में ही स्वप्रेम की भावना उत्पन्न हो जाती है, यानी स्वप्रेम यानी अपने को प्रेम करने की जो भावना होती है वो स्वयं में हो जाती है। किस अवस्था में? शैशवावस्था में। यानी क्या होता है कि अगर लड़का कुछ का शैशवावस्था में लड़का ये जानेगा हाँ कि अगर हम इसको छुएंगे या आग को छुएंगे तो मेरे शरीर को नुकसान होगा, यानी वो अपने शरीर से क्या करता है? प्रेम करता है, ठीक है। तो ये कब जागृत होता है? अगर यही बात होती है कि छोटा बच्चा जो होता है बिना जाने बूझे जब तक वो आग को नहीं जानता है कि हाँ ये मेरे शरीर को नुकसान पहुंचाएगा तब तक वो उसमें उंगली डालता है, लेकिन जब उसे समझ में आ जाता है वह स्वप्रेम करने लगता है, अपने शरीर से ही प्रेम करने लगता है, तब वो आग की ओर नहीं जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिकता को मापने की विधि है, सोशियोमेट्री है। अगला क्वेश्चन है कि वाइन लैंड सोशियोमेट्री स्केल का निर्माण किसने किया है? ठीक है, तो एडलर ने किया था। एक वर्ष में बालक का वजन जन्म के समय का हो जाता है तीन गुना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि छः माह में बालक का वजन जन्म के समय का हो जाता है दो गुना। और अगला क्वेश्चन है कि जन्म के समय बालक की लंबाई होती है बीस इंच, मात्र कितनी होती है? बीस इंच होती है। अगला क्वेश्चन है कि बच्चों को सबसे पहले भाषा का ज्ञान कहाँ होता है? तो अपने परिवार में ही होता है। ठीक है, जैसे कि पहले बताया जा चुका है कि आप लोगों को बड़ी बड़ी कक्षाओं में पढ़ाया गया होगा कि सबसे पहला गुरु कौन होता है? हमारे माता पिता होते हैं, यानी भाषा का उनको ज्ञान किसने, किसके द्वारा मिलता है? अपने परिवार के द्वारा मिलता है। और वो सबसे पहला शब्द कौन सा बोलता है? वो सबसे पहला शब्द वह वाक्य बोलता है माँ। ठीक है, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि छठवीं कक्षा में पढ़ने वाला बालक का शब्द भंडार लगभग कितना होता है? तो पचास हज़ार शब्दों तक होता है। अगला क्वेश्चन है कि दसवीं कक्षा में पढ़ने वाले बालक का शब्द भंडार लगभग कितना होता है? तो अस्सी हज़ार शब्दों का होता है। लड़का एवं लड़कियों में से किसका शब्द भंडार अधिक होता है? लड़कियों का शब्द भंडार सबसे ज़्यादा अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है कि भाषा को सीखने के साधन कौन कौन से हैं? भाषा को सीखने के सीखने के साधन निम्न हैं। अनुकरण के द्वारा, दोहरा कर, यानी ठीक है, अनुकरण कर के द्वारा यानी दोहरा कर, खेल खेल विधि द्वारा, कहानी सुनकर, वार्तालाप द्वारा, प्रश्नोत्तर विधि द्वारा। ठीक है, ये इतने होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि लड़कियों लड़कियां संकेतों द्वारा बात करना किस उम्र तक सीख जाती हैं? तो छः वर्ष तक लड़कियां संकेतों द्वारा बात करना छः वर्ष तक वो सीख जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत के विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो भारत भाषा को सॉरी भाषा को विकास को प्रभावित करने वाले कारक निम्न हैं। लिंग, वृद्धि, स्वास्थ्य, जनसंचार का माध्यम, श्रम समूह का प्रभाव, सामाजिक आर्थिक स्थिति, पारिवारिक संबंध, विद्यालय, आस पड़ोस के वातावरण का प्रभाव। ठीक है, ये क्या होते हैं? भाषा के विकास को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य और पशु में मुख्य अंतर क्या है? तो बुद्धि का अंतर होता है बस। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ कौन सा अंतर होता है? सिर्फ बुद्धि यानी सोच का, बुद्धि का, दिमाग का अंतर होता है बस। अगला क्वेश्चन है कि बुद्धि को सबसे पहले किसने प्रभा-, प्रभा-, परिभाषित किया? तो बुद्धि को सबसे पहले परिभाषित यूनान के दार्शनिकों ने किया था। अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक काल में सबसे पहले बुद्धि को किसने समझाया? अल्फ्रेड बेने, बिने ने 1904 में बताया था। ईर्ष्या भावना कौन सी अवस्था में पैदा होती है? तो बाल्यावस्था में पैदा होती है। अगला क्वेश्चन है कि स्वप्रेम, अपनी वस्तुओं से प्रेम की अवस्था कौन सी होती है? तो शैशव अवस्था होती है।
अगला क्वेश्चन है कि सामाजिकता नापने की विधि स्केल कौन सी है? तो हमने आपको पहले भी बताया था, जिसे हम क्या कहते हैं, सोशियोमेट्री या समाजमिति, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सोशियोमेट्री जिसे समाजमिति स्केल कहते हैं का निर्माण किसने किया था? तो डॉक्टर एडलर ने किया था। अगला क्वेश्चन है डॉक्टर एडलर ने कितनी क्रियाओं के आधार पर सामाजिक परिपक्वता को नापा था? 117 सामाजिक क्रियाएं बताई जो जन्म से लेकर किशोरावस्था तक हैं। अगला क्वेश्चन है कि बालक मानव ध्वनि व अन्य ध्वनि में अंतर करना कब सीखता है? एक माह में सीखता है। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्मुखी व बहिर्मुखी में से सामाजिक विकास किसका अधिक होता है? बहिर्मुखी का होता है। एरिक्सन ने अपने मनोसामाजिक सिद्धांत में जीवन काल को कितने अवस्था में बांटा है? आठ अवस्था में बांटा है। अगला क्वेश्चन है कि विश्व में पहली बार मनोविज्ञान की प्रयोगशाला किसने कब और कहाँ स्थापित की? विलियम वुंट ने अठारह में जर्मनी में की थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक विघटन की क्रियाएं किसे कहते हैं? तो तनाव, झगड़ा, लंबाई, संघर्ष आदि को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षा में प्रयोजनवाद का विचाराधार का प्रवर्तक कौन था? तो विलियमसन सॉरी विलियम जेम्स था। अगला है बच्चों के लिए सबसे उत्तम शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसा हो। यह कथन किसका है? मेनकेन ने कहा था यह कथन, ठीक है। कौन सा कथन कहा था? बच्चों के लिए सबसे उत्तम शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसा ही हो, ठीक है, बालक के साथ बालक की तरह व्यवहार करने वाला हो, वही होता है, ठीक है। अगला है शिक्षक आचार संहिता क्या है? तो शिक्षकों के मानक व्यवहारों की सूचक पुस्तिका है। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षकों की योग्यताओं, प्रयासों एवं उनके व्यवहार का सही मूल्यांकन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो उसके छात्रों द्वारा किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न किसके द्वारा किया जा सकता है? तो तर्कसंगत विचारों द्वारा, प्रस्तुतिकरण द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक समायोजन का कठिन काल किसे कहा जाता है? तो पूर्व किशोरावस्था जो को जो लड़कियों एवं लड़का दोनों के संदर्भ में हैं। अगला क्वेश्चन है कि सैंतालीस का सॉरी सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि छात्रों का विश्वास प्राप्त करने हैं तो शिक्षक को उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? तो मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए। और क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सशक्त स्तरों को किस विद्वान द्वारा पहचाना गया था? तो जीन प्याजे के द्वारा पहचाना गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, जीन प्याजे बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। इससे पहले भी सेट में आया था क्वेश्चन ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बालकों को सोच अमूर्तता, ठीक है, की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था कौन सी है? तो सात से बारह वर्ष की अवस्था है। लास्ट क्वेश्चन हमारा है कि गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? तो सृजनात्मकता, ठीक है, सृजनात्मकता के समान अर्थ में किया है। तो दोस्तों आज के लिए इतने क्वेश्चन थे, पचास क्वेश्चन का एक सेट होता है, ठीक है। ये मेरा तीसरा चौथा सेट है और अगला मैं सेट लेके आऊँगा आप लोगों के लिए बहुविकल्पी वाला, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को जरूर लाइक करना। तब तक के लिए thank you दोस्तों, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।